हेलो फ्रेंड्स, welcome back. दोस्तों आज इस ट्रिक के माध्यम से हम एक ऐसा टॉपिक याद करेंगे जो कि केमिस्ट्री का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और साथ ही इससे संबंधित प्रश्न हमेशा परीक्षाओं में पूछा जाता है। वो टॉपिक है दोस्तों विभिन्न पदार्थों के व्यापारिक नाम और रासायनिक नाम याद करना। कई बार प्रश्न में पूछा जाता है रासायनिक नाम दिया रहता है और पूछता है इसका व्यापारिक नाम क्या है, या फिर व्यापारिक नाम देकर पूछता है इसका रासायनिक नाम क्या है। तो चलिए आज हम इस ट्रिक के माध्यम से इसे आसानी से याद कर लेते हैं। हमें कुछ भी रटने की जरूरत नहीं है, बस हम व्यापारिक नाम देखेंगे और उसका रासायनिक नाम हमें आसानी से याद आ जाएगा। तो चलिए देर ना करते हुए शुरू करते हैं। पहला है दोस्तों chilli salt Peter. Left side में मैंने व्यापारिक नाम यानी कि ट्रेडिंग नेम लिखे हैं और राइट साइड में मैंने उसके रासायनिक नाम और सूत्र लिखे हैं यानी कि केमिकल नेम एंड फॉर्मूला। तो चिली साल्ट पीटर जैसा कि नाम से स्पष्ट है, चिली आप सभी जानते हैं चिली खाने में स्वाद में प्रयोग किया जाता है। और यहाँ पे देखिए साल्ट पीटर, ऐसा लग रहा है ना, चिली मतलब उसको चिली मिर्च खिला दो, किस लिए, स्वाद के लिए, और साले को पीटो। देखो लिखा है ना साल्ट पीटर, साले को पीटो, लेकिन साले को पीटना है तो क्या करोगे आप, दिन में तो पीट नहीं सकते, सब लोग देख लेंगे, इसलिए नाइट में पीटो। तो आपको याद आ जाएगा चिली यानी स्वाद के लिए है, तो देखिए स्वादियम, स्वादियम यानी कि सोडियम आपको याद आ जाएगा। चिली किस लिए होता है, स्वाद के लिए होता है, तो स्वादियम और साले को पीटो, कब पीटो, रात में पीटो, नाइट में पीटो। तो स्वादियम और nitrate, sodium nitrate chilli saltpetre का रासायनिक नाम है। ये याद हो गया। दोस्तों इस वीडियो के अंत में मैं आपसे कुछ प्रश्न पूछूंगा और आप खुद देख पाएंगे कि आपको सब कुछ आसानी से याद हो गया है और आपने कितनी आसानी से उन सबका उत्तर दे दिया है। तो टेंशन मत लीजिए, बस आप वीडियो को पूरा ध्यान से शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिए। इसके बाद दोस्तों उजला थोथा और यहाँ पे नीला थोथा है जिसे तूतिया भी कहा जाता है। ये अक्सर परीक्षा में आता है, नीला थोथा को क्या कहा जाता है या फिर कॉपर सल्फेट को क्या कहा जाता है। तो नीला थोथा को क्या कहा जाता है, कॉपर सल्फेट, और कॉपर सल्फेट को क्या कहते हैं, नीला थोथा। तो यहाँ पे देखिए उजला से आप याद रखिएगा, उजला, उजाला कब होता है, आपने अलादीन का चिराग सुना होगा। तो अलादीन क्या करता था, उसे जमीन पर रगड़ता था तो एक फट की आवाज आती थी, जोर से फटाके की आवाज आती थी और वहां पे जिन प्रकट हो जाता था, होता था ना। तो देखिए फट से सल्फेट याद आ जाएगा और जिन से आपको जिंक याद आ जाएगा, यानी कि जिंक सल्फेट। उजला, उजाला कब हुआ, जब जिन प्रकट हुआ। कैसे जिन प्रकट हुआ, अलादीन ने चिराग को जमीन पर रगड़ा तो क्या हुआ, जिन प्रकट हुआ। और कैसी आवाज आई, देखिए फट से आवाज आई, फट, फटाके की आवाज आई और जिन प्रकट हो गया, तो जिंक सल्फेट आपको याद आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे क्या है, नीला थोथा। तो इंसान नीला कब पड़ जाता है, यदि वो जहर खा ले, ठीक है, यदि उस पे जहर का असर हो तो वो क्या होता है, नीला पड़ जाता है। शंकर जी ने भी जहर पिया था तो उनका गले का रंग कैसा हो गया था, नीला हो गया था, नीला पड़ गया था, इसलिए उन्हें नीलकंठ कहा जाता है। तो यहाँ पे देखिए कॉपर सल्फेट, अब यहाँ पे नीला थोथा को कॉपर सल्फेट कहा जाता है। इसे ध्यान दीजिए, आपने सल्फास की गोली सुनी होगी, सल्फास की टैबलेट, ये बहुत ही विषैली जहरीली दवा है, इसे अक्सर कीटनाशक के रूप में प्रयोग किया जाता है, फसलों में मिलाया जाता है ताकि उनमें कीड़े ना लगें। तो सल्फास की गोली अगर आपने सुनी होगी तो आप जानते होंगे, यदि नहीं सुनी है तो जान लीजिए सल्फास एक जहरीला पदार्थ है। देखिए सल्फास से आपको सल्फेट याद आएगा, और सल्फास यदि कोई धोखे से खा लेता है या उसके मुंह में चला जाता है तो क्या होता है, वो वो देखिए कांप कांप के मर जाता है, है ना, कांप कांप के मर जाता है। और यहाँ पे क्या होगा, देखिए सल्फास खा लिया यहाँ पे कांपने लगा, कांप कांप के, क्यों कांपने लगा? क्योंकि उसके शरीर में जहर फैल गया और इसकी वजह से वो क्या हो गया, नीला पड़ के मर गया। ठीक है, तो नीला थोथा आपको याद आ जाएगा, कांप रहा है, क्यों? क्योंकि उसने सल्फास खा लिया या सल्फास उसके मुंह में चला गया। तो कॉपर सल्फेट आपको ऐसे याद आ जाएगा बहुत ही आसानी से। साथ में यहाँ पे तूतिया है, तो ऐसा समझ लीजिए थू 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 कर रहा है, लेकिन अब कोई फायदा नहीं होने वाला क्योंकि वो सल्फास की गोली को निगल गया है। अब थू थू करने से कोई फायदा नहीं होना है, अब उसे नीला पड़ना ही है, मरना तो है ही उसे। तो ऐसे आपको ये याद आ जाएगा। इसके बाद है पीओपी, इसे आप सभी जानते हैं, प्लास्टर ऑफ पेरिस। जब किसी का हाथ पैर टूटता है तो जो प्लास्टर लगाया जाता है वो कितना हार्ड रहता है, इसका मतलब इसी की परत उसमें लपेट दी जाती है, एक पट्टी बांधी जाती है और इसे घोलकर उसके ऊपर लगा दिया जाता है तो वो सूख कर कड़ा हो जाता है। तो ये प्लास्टर ऑफ पेरिस है। अब प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम क्या है? देखिए, कैल्शियम सल्फेट हाफ हाइड्रेट। ठीक है, कैल्शियम सल्फेट हाफ हाइड्रेट। यहाँ पे ध्यान दीजिए, हाफ और हाइड्रेट, इसी में आपकी ट्रिक छुपी है। आप समझ लीजिए एक व्यक्ति का पैर टूट गया या हाथ टूट गया, अलग हो गया। अगर हम मान लें कि उसका पैर, दोनों पैर टूट गया है तो क्या होगा? देखिए, हाफ और हाइट, उसकी हाइट हाफ हो जाएगी क्योंकि पैर टूट के अलग हो गया उसका, और वहां पे प्लास्टर ऑफ पेरिस का इस्तेमाल किया जाएगा उसे जोड़ने के लिए। तो बस आपको याद आ जाएगा हाफ हाइट। बस आप जैसे ही आप प्लास्टर ऑफ पेरिस देखें तो समझ लीजिए कि पैर टूट गया है और उसकी हाइट कैसी हो गई है, हाफ यानी आधी हो गई है। इसके बाद अल्कोहल, तो इसमें कोई लॉजिक लगाने की जरूरत ही नहीं है। अल्कोहल को इथाइल अल्कोहल कहा जाता है, इथाइल मिथाइल कोई सा भी अल्कोहल हो, अल्कोहल तो अल्कोहल ही है, यानी कि शराब समझ लीजिए सीधा सीधा। तो अल्कोहल शराब की तरह होता है या शराब ही है समझ लीजिए, तो अल्कोहल को अल्कोहल ही कहेंगे। फिर देखिए कली चूना, ठीक है, चूना अलग हो गया, चूना पत्थर हो गया, भखरा चूना हो गया, कली चूना हो गया। अब कली चूना को क्या कहते हैं? Calcium oxide. अब देखिए यहाँ पे सीधा सीधा कली से कैल्शियम मिल गया, कली से कैल्शियम मिल गया, और चूना देखिएगा जब भी कभी पान वान वगैरह लगवाते हैं या पान हम खरीदते हैं तो क्या करता है दुकानदार, साइड में कहीं पे वो चूना लगा के दे देता है, ठीक है, अलग से, यानी कि एक्स्ट्रा चूना लगाकर दे देता है ताकि किसी को अलग से चूना खाना हो तो खा लेगा। तो कली से आपको कैल्शियम याद आ जाएगा और चूना यानी कि साइड में लगा देते हैं। तो देखिए ऑक्साइड, ऑक्साइड, तो कली और ऑक्साइड, कैल्शियम ऑक्साइड, ऐसे आपको आसानी से याद आ जाएगा। इसके बाद है कास्टिक पोटाश और यहाँ पे है कास्टिक सोडा, ठीक है, कास्टिक पोटाश और कास्टिक सोडा। तो ये लग रहा है बता रहा है कष्ट, ठीक है, कष्ट हुआ है किसकी वजह से? पोटाश की वजह से। ये बता रहा है कष्ट हुआ है किसकी वजह से? सोडा की वजह से। तो आपने देखा होगा जब किसी व्यक्ति को कष्ट होता है तो वो क्या करता है, डॉक्टर के साइट पे जाता है, ठीक है, डॉक्टर की साइट यानी समझ लीजिए डॉक्टर के घर जाता है, डॉक्टर के क्लिनिक में जाता है, हॉस्पिटल में जाता है, वो डॉक्टर की साइट कहलाती है, यानी कि वहां पे डॉक्टर मिलता है। तो कष्ट हो रहा है किसकी वजह से? पोटाश की वजह से। तो पोटाश के डॉक्टर की साइट पे जाएगा, और सोडे की वजह से हो रहा है तो सोडा के डॉक्टर की साइट में जाएगा। यहाँ पे देखिए कष्ट यानी कि डॉक्टर की साइट है ना, drug site, doc site, doctor site. बस आप ये समझ लीजिए कि ये डॉक्टर साइट है और कष्ट अगर पोटाश की वजह से है तो पोटेशियम के डॉक्टर की साइड, कष्ट अगर सोडा की वजह से है तो सोडियम के डॉक्टर की साइड। तो बस ऐसे आपको याद आ जाएगा, कास्टिक पोटाश का रासायनिक नाम है पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, कास्टिक सोडा का रासायनिक नाम है सोडियम हाइड्रोक्साइड। इसके बाद है धोवन सोडा और खाने का सोडा, दोनों के सूत्र में जरा सा फर्क है, ध्यान दीजिए। धोने का सोडा यानी कि धोवन सोडा है सोडियम कार्बोनेट और खाने का सोडा है सोडियम बाई कार्बोनेट, यानी यहाँ पे बाई लगा हुआ है, यहाँ पे कुछ भी नहीं लगा हुआ है, ठीक है। तो धोने का सोडा, आप ये सोच लीजिए कि सोडा मतलब सोडियम, सीधा सीधा सोडियम है, यहाँ पे भी सोडा है तो ये सोडियम है। और धोने का है तो क्या धोना है, कार का बोनट धोना है, कार का बोनट धोना है, ठीक है। तो सोडे से हमें कार का बोनट धोना है तो धोने के सोडे का इस्तेमाल कर लिया। अब देखिए बाई से हमने अगर उसे धुलवाया, बाई को अगर हमने सोडा देकर और कार का बोनट धुलवाया तो बाई ऐसा क्यों करेगी, अपने खाने पीने के लिए, यानी उसका खाने का खर्च निकल आएगा इससे, है ना। तो खाने का सोडा बस ऐसे आपको याद आ जाएगा। ऐसे थोड़ा सा आपको कोरिलेट करना है, जरा सा याद भी रखना है, ट्रिक से आपको हिंट मिल जाएगी, एग्जाम में ऑप्शन देखते ही आपको ये आसानी से याद आ जाएगा। तो धोने का सोडा यानी कि सोडा देकर हम कार का बोनट धुलवा रहे हैं, लेकिन अगर हम वही काम बाई को दे दें तो बाई के खाने का जुगाड़ भी हो जाएगा, उसको कुछ पैसे भी मिल जाएंगे, तो ऐसे आपको याद आ जाएगा। इसके बाद है गंधक या जिसे हम सल्फर बोलते हैं, तो इसका रासायनिक नाम क्या है, सल्फ्यूरिक एसिड। अब ध्यान दीजिए, अगर कहीं पे बहुत ज्यादा गंध आती है, ठीक है, स्मेल आती है, तो क्या करते हैं वहां पे कोई भी लोग हो, पक्षी हो, कुछ भी हो, वो बस वहां से फुर्र से उड़ जाता है, ठीक है, फ्यूरिक, फुर्र से उड़ जाता है। तो हम क्या बोलते हैं, साला यहाँ पे एसी भी लगा था, देखिए एसी लगा था फिर भी वो फुर्र से उड़ गया। अब वो क्यों उड़ गया भाई, क्योंकि उसे गंध आ रही थी। किस चीज की गंध आ रही थी, पता नहीं किसकी गंध आ रही थी। वो क्या हुआ, यहाँ से फुर्र से उड़ गया। तो सल्फ्यूरिक और एसिड आपको ऐसे याद आ जाएगा। इसके बाद देखिए गैलेना, गैलेना आप सभी जानते हैं, एक गैलन, गैलन जिसमें हम क्या करते हैं, मिट्टी तेल भरते हैं, पेट्रोल या डीजल भरते हैं। तो आपने देखा होगा कि कुछ लोग जो सरकारी राशन की दुकान में जाते हैं वहां पे मिट्टी तेल वगैरह भी मिलता है, ठीक है, घासलेट वगैरह मिलता है, तो गैलन लेके जाते हैं। अब गैलन लेके गए और वहां पे क्या हुआ, वो लेट हो गए, थोड़ा देरी से पहुंचे, इसकी वजह से क्या होता है, मिट्टी तेल खत्म हो जाता है या फिर उन्हें लाइन में सबसे पीछे खड़े होना पड़ता है। तब वो क्या करते हैं, फाइट करना शुरू कर देते हैं, ठीक है, खुद ही अपने आप, देखिए सेल्फ, सेल्फ अपने आप शुरुआत कर देते हैं लड़ाई करना। तो लेट पहुंचे, ऊपर से सेल्फ और फाइट करना शुरू कर दिया। तो लेड सल्फाइड गैलेना से आपको कोरिलेट कर लेना, ऐसे आपको आसानी से याद आ जाएगा। दोस्तों अगर ट्रिक अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, थोड़ा मुझे प्रोत्साहन मिलेगा और आगे ट्रिक बनाने का मन करेगा। तो प्लीज नीचे एक थंब का निशान है उस पर क्लिक कर दीजिए, अपने आप लाइक हो जाएगा। इसके बाद देखिए ग्लोबर लवण, इसका रासायनिक नाम क्या है, सोडियम सल्फेट। तो आपने भी ध्यान दिया होगा कि ग्लो, ग्लो हमारे चेहरे में या किसी व्यक्ति के चेहरे में कब आ जाता है? यदि उसके पसंद का खाना मिल जाए। देखिए स्वाद, स्वाद और सेल्फ है ना, स्वाद और सेल्फ, यानी हमारे सेल्फ के खुद के स्वाद का खाना अगर मिल जाए या दिख जाए तो हमारे चेहरे में एकदम ग्लो आ जाता है। देखिए लवण भी यहाँ पे लिखा हुआ है, लवण क्या हुआ? नमक वगैरह समझ लीजिए, स्वाद बढ़ाता है। तो ग्लो आ गया क्यों? क्योंकि स्वादियम और यहाँ पे सल्फेट, स्वाद का खाना मिल गया सेल्फ का, हमारे खुद के स्वाद का, यानी कि हमें जो पसंद है स्वाद, तो क्या होगा? डेफिनेटली ग्लो आ जाएगा। तो ऐसे आपको याद रहेगा ग्लोबर लवण सोडियम सल्फेट। इसके बाद देखिए चाइना व्हाइट, तो चाइना व्हाइट इसका रासायनिक नाम है जिंक ऑक्साइड। आपने भी देखा होगा चाइना के जितने भी आदमी दिखते हैं बिल्कुल जिन की तरह दिखते हैं, दिखते हैं ना, छोटी छोटी आंखें, अगर वो मूछ रख लें तब तो बिल्कुल पूरे के पूरे जिन दिखते हैं। तो जिन से आपको जिंक याद आ जाएगा और लगता है कि वो बिल्कुल किसी भूत प्रेत के अक्स हैं। अक्स यानी आप जानते ही हैं अक्स हैं, उसकी छाया की तरह है, भूत प्रेत की छाया की तरह है। तो बस चाइना व्हाइट यानी कि चाइना के व्यक्ति कैसे दिखते हैं? जिन के अक्स की तरह, किसी जिन या भूत के अक्स की तरह, छाया प्रति की तरह। तो ऐसे आपको ये याद आ जाएगा। इसके बाद चीनी, तो चीनी सभी को पता है, सुक्रोज, सुक्रोज, माल्टोज, कुछ भी बोलिए चीनी ही है। चीनी यानी मीठा, sugar, sucrose, maltose, fructose, glucose, ये सब शक्कर है, चीनी है, ठीक है। तो इसमें कोई लॉजिक लगाने की जरूरत नहीं, आपने अगर पढ़ा होगा साइंस तो ये आपको आसानी से याद आ जाएगा। फिर देखिए जिप्सम, जिप्सम ऐसा लग रहा है बता रहा है जीभ सम, जीभ के समान, जीभ के समान क्या रहता है? दांत रहता है जीभ के साथ में। समान मीन्स हम यहाँ पे ये मीनिंग ले रहे हैं कि साथ में रह रहा है, जीभ के समान पावर प्राप्त है किसे? दांतों को। अब देखिए दांत हम बोलते हैं ना कि यार कैल्शियम खाओ, कैल्शियम की टैबलेट खाओ तो आपके दांत क्या होंगे? बिल्कुल मजबूत रहेंगे। और दांत जनरली कैसे रहते हैं? सफेद रहते हैं। तो देखिए कैल्शियम खाओ तो आपके दांत सफेद रहेंगे, कैल्शियम सफेद। और यहाँ पे जीभ सम, जीभ सम यानी कि दांत और दांत कैल्शियम सफेद, कैल्शियम सफेद, ऐसे कोरिलेट कर लेना है तो ये आपको आसानी से याद आ जाएगा। इसके बाद है टीएनटी, तो टीएनटी एक विस्फोटक की तरह काम करता है। अगर आप जानते होंगे तो आपको पता होगा टीएनटी क्या है, ट्राई नाइट्रोटाल्विन। ये इसका शॉर्ट फॉर्म में यहाँ टीएनटी लिखा हुआ है, इसे कुछ भी लॉजिक लगाने की जरूरत ही नहीं है। अगर शॉर्ट फॉर्म है तो इसका फुल फॉर्म क्या होगा, ट्राई नाइट्रोटाल्विन। फिर देखिए नौसादर, अब नौसादर को क्या बोला जाता है, अमोनियम क्लोराइड, इसका रासायनिक नाम है। तो नौसादर में एक शब्द है ना सादर, सादर यानी क्या हुआ, हम बोलते हैं ना सादर प्रणाम, सादर आमंत्रण, सादर यानी समझ लीजिए कि बहुत ज्यादा आदर के साथ, तो आदर के साथ। और यहाँ पे देखिए है क्या, नियम, नियम, नियम से आपको अमोनियम अपने आप याद आ जाएगा। तो अगर आप नियम का पालन करते हैं वो भी बिल्कुल सही सही, राइट, यहाँ पे देखिए राइट, अगर आप सही सही नियमों का पालन करते हैं तो अपने आप ही वहां पे आदर आपको मिलेगा। अगर आप नियम का पालन नहीं करेंगे तो आपको आदर नहीं मिलेगा, ठीक है। इसके बाद देखिए फिटकरी, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे एग्जाम्स में इससे संबंधित प्रश्न आता रहता है। तो फिटकरी, इसका सूत्र क्या है, K two S O four A L two S O four whole thrice twenty four H two O.
तो यहाँ पे देखिए पोटेशियम एल्यूमिनियम सल्फेट, इसका रासायनिक नाम है। इसे कैसे याद रखेंगे? फिटकरी, ऐसा लग रहा है फटकार, है ना, फटकार। फटकार कब पड़ती है? किसी को डांट कब पड़ती है? जब वो कोई गलत काम करे। मान लीजिए कोई पुलिस अफसर है, उसने पोटा, आपने पोटा नियम सुना होगा, पोटा, टाडा, जो कि अभी संजय दत्त पे भी लगा था। तो पोटा क्या हो गया? प्रिवेंशन ऑफ टेररिज्म एक्ट, ठीक है। ऐसे करके करके बहुत ही कड़े कड़े नियम कानून अधिनियम सरकार ने बनाए थे। अभी हालांकि वो बंद कर दिए गए हैं, उनका बहुत दुरुपयोग होने लगा था, इसलिए सरकार ने उसे अभी बंद कर दिया है। तो हम थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि यहाँ पे पोटा, ठीक है, पोटा कानून लगा दिया किस पे? आलू पे। अब ये तो इंसान पे लगाने वाली बात थी, लेकिन यहाँ पे आलू पे लगा दिया गया है। वो भी कैसा आलू है बेचारा, मिनी आलू है, है ना, आलू है, मिनी है, और उस पे लगा दिया पोटा। तो पोटा, टाडा या कोई सा भी एक्ट लगाओगे आलू पे, बेचारा वो मिनी छोटा सा आलू है, तो ऐसे में तो कोई भी आपको डांटेगा, यानी कि आपको फटकार पड़ेगी, ठीक है। देखिए फटकार क्यों फटकार पड़ी? क्योंकि आपने पोटा लगा दिया मिनी आलू पे, ठीक है। तो ऐसे आपको याद आ जाएगा कि पोटेशियम और एल्यूमिनियम सल्फेट। दोस्तों ऐसी आसान ट्रिक पाने के लिए मेरे इस यूट्यूब चैनल GK with VK को भी आप सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे लाल सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिए, या फिर मैंने वीडियो के नीचे लिखे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दिया है, वहां पर क्लिक करके आप मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा आप मेरी वेबसाइट W W W dot G K with V K dot com पर visit कर लीजिए, जहां पर आपको मेरे द्वारा बनाई गई सारी की सारी ट्रिक एक जगह एक साथ देखने को मिल जाएगी। साथ ही दोस्तों सब्सक्राइब करने के बाद बेल या घंटी का निशान क्लिक करना ना भूलें, नहीं तो मेरे द्वारा नए नए वीडियो अपलोड किए जाते हैं, उनका नोटिफिकेशन आपको नहीं मिल पाएगा। इसके अलावा अगर आपको PDF या परीक्षा से संबंधित अन्य सामग्री चाहिए समय समय पर, तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जिसे ज्वाइन करने का लिंक मैं इस वीडियो के नीचे लिखे डिस्क्रिप्शन में दे देता हूं। फिर आगे बढ़ते हैं, इसके बाद है बालू। तो बालू सभी जानते हैं, सैंड, जिसका रासायनिक नाम है सिलिकॉन ऑक्साइड। तो जब आप किसी के बाल, बालू को थोड़ी देर के लिए मान लीजिए बाल है, आप अगर किसी के बहुत सिल्की बाल देख लेते हैं, ठीक है, सिल्की बाल देख लेते हैं, तो आप उसे क्या बोलते हैं? यार आ साइड में आ, थोड़ा सा बता अपने बाल में क्या लगाता है भाई, बहुत सिल्की है, ठीक है। तो बालू यानी कि बाल, और यहाँ पे देखिए सिल्की से आपको सिलिकॉन याद आ जाएगा, और आ साइड में आ, थोड़ा सा मुझे बता कि तू भाई अपने बाल में क्या लगाता है, ठीक है, या आप थोड़ा सा इधर आइए, साइड में आइए, आप बताइए अपने बालों में क्या इस्तेमाल करते हैं, बहुत ही सिल्की बाल हैं, तो सिलिकॉन ऑक्साइड आपको आसानी से याद आ जाएगा। इसके बाद है ब्लीचिंग पाउडर। तो ब्लीचिंग पाउडर अगर आपने देखा होगा तो आप जानते होंगे कि ये सफेद रंग का रहता है। तो ब्लीचिंग पाउडर यहाँ पे ये समझ लीजिए कि बली है, बली यानी बलवान, मजबूत। तो आप सभी को पता है कैल्शियम हड्डी के लिए, दांत के लिए मजबूत रहता है। और इसके अलावा ब्लीच करना है मतलब हाई ग्लो चाहिए हमें, हाई ग्लो चाहिए, तो हम क्या करते हैं, ब्लीचिंग करवाते हैं, होता है ना, फेस में ब्लीच कर दो या बाथरूम में ब्लीचिंग पाउडर छिड़क दो, तो क्या होगा, इससे हाई ग्लो आ जाएगा, हाई और यहाँ पे ग्लो, तो इससे आपको क्या याद आ जाएगा, हाइपोक्लोराइट, ठीक है, हाई और ग्लो से याद आ जाएगा हाई क्लोराइट, हाइपोक्लोराइट, और बली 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 यानी बलवान, मजबूत, तो कैल्शियम, हड्डी मजबूत होती है, आपने भी सुना होगा। तो ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम हो गया कैल्शियम हाइपोक्लोराइट। हो सकता है आपको ये बकवास लग रहा हो दोस्तों, लेकिन यकीन मानिए परीक्षा में ये हिंट ही आपको सब कुछ याद दिला देगा कि इस प्रश्न का उत्तर क्या है। फिर देखिए भखरा चूना, यानी समझ लीजिए भुरभुरा चूना, जिसे छूते ही वो बिल्कुल भुरभुरा कर फैल जाए। तो चूने का पत्थर जिसे आग में तपाया गया तो क्या बन गया, चूना बन गया, चूने की कली जैसा बन गया, उसे पानी मिला दिया गया तो भखरा चूना बन गया, उसे टच किए तो भुरभुरा हो गया, फूट गया। तो भखरा चूना कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है, इसका रासायनिक नाम है। अब इसे याद कैसे रखा जाए, देखिए भखरा क्या हुआ कि कली वाला चूना था, देखिए कैल्शियम कली वाला चूना था, लेकिन वो है डरा, है डरा हुआ, है डरा, इतना डरा हुआ है कि वो छूते ही एकदम भरभरा सा हो गया या गिर के फैल गया, बिखर गया। तो ऐसे आपको याद आ जाएगा भखरा चूना यानी कि कली चूना इतना डरा हुआ है, डरा हुआ, हाई डरा हुआ, बहुत ज्यादा डरा हुआ। तो ऐसे याद आ जाएगा आपको कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। इसके बाद है भारी जल। तो भारी जल में देखिए एक शब्द क्या है मेन, भारी। अब भारी कोई भी चीज भारी कब लगेगी, मान लीजिए आप कोई ड्यूटी करते हैं, ठीक है, आप कोई ड्यूटी करते हैं और आपको साइड में अलग से कोई काम करना पड़े, तब आपको लगेगा कि अरे यार ये बहुत भारी काम है, ठीक है, भारी काम है। ऐसे आपको ये याद कर लेना है कि भारी जल यानी कि ड्यूटी और साइड में काम, ड्यूटी और साइड में काम, तो ड्यूटेरियम ऑक्साइड, ठीक है। फिर आ जाइए लाफिंग गैस यानी कि हंसी वाली गैस। तो इसमें ध्यान दीजिए कि लाफिंग हंसना, अगर आपको कोई बोले कि भाई नाइट में मैंने, रात में मैंने एक भूत का अक्स देखा है, ठीक है, भूत का अक्स देखा, नाइट में मैंने एक अक्स देखा है यानी भूत देखा है, तो आप वैसे ही हंसने लगेंगे कि आज साइंस के जमाने में भूत कहाँ से आ गया। तो ऐसे यहाँ पे आपको ये याद हो जाता है कि लाफिंग गैस का रासायनिक नाम है नाइट्रस ऑक्साइड। फिर देखिए शुष्क बर्फ, शुष्क बर्फ यानी कि बर्फ सूखी हुई, थोड़ा अजीब सा लग रहा है ना, शुष्क बर्फ, बर्फ सूखी हुई कैसे रह सकती है? तो बस मान लीजिए कि असली बर्फ नहीं है, कार्बन यानी कि कोयला है, और उसमें देखिए हेयर डाई कर दी गई है, डाई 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 क्या है, कार्बन यानी कि कोयला है, ठोस कोयला है, और उसमें डाई कर दी गई है सफेद रंग की, तो ताकि वो बर्फ दिखाई देने लगे। तो शुष्क बर्फ ऐसे आपको याद आ जाएगा। इसके बाद है शोरा, तो ये समझ लीजिए कि पोटा लगा दिया गया किसी व्यक्ति पे नाइट में, नाइट में पकड़ा किसी को और पोटा लगा दिया गया। टाडा पोटा भी मैंने आपको बताया ना कि ये बहुत ही कड़े कानून थे, तो किसी को भी आप नाइट में पकड़ के बिना सबूत गवाह के पोटा लगा दोगे, पोटा एक्ट लगा दोगे, तो पब्लिक शोर मचाएगी ही, ठीक है। तो शोरा ऐसे आपको याद आ जाएगा, मतलब शोरा का रासायनिक नाम क्या हो जाएगा, पोटेशियम नाइट्रेट। इसके बाद श्वेत पोटाश, तो ऐसा लग रहा है कि बेंत से मारो और पोटा कानून भी लगा दो, बेंत से मारो और पोटा टाडा ये सब कानून लगा दो इसके ऊपर। होते हैं ना कुछ लोग, बड़े बड़े लोग क्या करते हैं कि भैया पुलिस को पैसा दो, बेंत से पिटवाओ और पोटा कानून लगवा दो उस पे।
इसके लिए वो बोलते हैं लो रेट, इसका जो भी रेट हो ले लो भाई, ठीक है, इसका इतना पैसा ले लो, लेकिन एक निर्दोष को बेंत से मारो और उस पर पोटा एक्ट लगा दो। तो ऐसे रहते हैं बहुत सारे दुष्ट लोग। तो श्वेत पोटाश यानी कि लो रेट से आपको याद आ जाएगा पोटेशियम क्लोरेट, है ना, यहाँ पे पोटा यहाँ भी है तो पोटेशियम यानी कि पोटा लगा दो, भले ही इसका रेट ले लो। फिर देखिए संग मरमर, तो इसमें मर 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 मरने की बात हो रही है, बार बार मरने की बात हो रही है। तो यहाँ पे देखिए कॉल किया, चिल्लाया, बहुत जोर से चिल्लाया कि हट जाओ हट जाओ, कार का बोनट आ रहा है, हट जाओ कार का बोनट आ रहा है, ब्रेक फेल है, लेकिन अगला व्यक्ति हटा नहीं, इसलिए वो दबकर मरमरा के मर गया, ठीक है, दब गया, मरमरा गया या मर गया। तो संग मर मर क्यों मरा? क्योंकि देखिए कॉल किया, कैल्शियम कैल्शियम, कॉल किया, कॉल किया, क्या कॉल किया कि हट जाओ भाई कार का बोनट आ रहा है आगे, कार का बोनट आ रहा है, ब्रेक नहीं है, लेकिन वो हटा नहीं, इसलिए वो दब के मर गया। इसके बाद है चूना पत्थर या जिसे लाइमस्टोन भी कहा जाता है। तो चूना पत्थर और संगमरमर एक ही चीज है। कैसे? चूना पत्थर से ही संगमरमर बनता है, ये याद रखिएगा। चूना पत्थर से क्या बनता है? संगमरमर बन जाता है। तो चूना पत्थर और संगमरमर दोनों का बिल्कुल सेम रासायनिक नाम होगा, कैल्शियम कार्बोनेट, इसे आप याद कर लीजिएगा। इसके बाद साधारण नमक, इसका तो बच्चे बच्चे को पता है, सोडियम क्लोराइड होता है इसका फॉर्मूला, तो इसमें भी लॉजिक लगाने रटने की जरूरत नहीं है, ये आपको भी पता होगा। फिर आगे है मार्श गैस, ऐसा लग रहा है बोल रहा है मैश कर देना, मैश कर देना ना, मसल देना, जोर से दबा देना, तो मैश कर देना, ठीक है। आलू को मैश करते हैं आलू पराठा बनाने से पहले, तो यहां समझ लीजिए कि किसको मैश किया जा रहा है, जो गाय बकरी भैंस उनके थन को मैश किया जा रहा है। क्यों? क्योंकि थन को जब हम जोर से मैश करते हैं, दबाते हैं, प्रेशर उसमें डालते हैं, तो क्या होता है, वहां से दूध निकलता है, तो ऐसे दूध का उत्पादन होता है। तो मार्श गैस यानी कि मार्श मैश करना है, किसको मैश करना? थन को। किसके थन को? गाय बकरी या भैंस के थन को। तो मीथेन ऐसे आपको याद आ जाएगा। फिर देखिए साल्ट केक, अब यहाँ पे क्या बता रहा है कि केक में साल्ट डला हुआ है, यानी केक में नमक डला हुआ है। थोड़ा सा अजीब लग रहा है ना, क्योंकि केक तो मीठा होता है। अब ये कैसे पता चलेगा केक में नमक डला है? जब इसे देखिए सेल्फ और यहाँ पे स्वाद, सेल्फ और स्वाद, तो स्वादियम यानी कि सोडियम और सेल्फ हम खुद खाएंगे तब, सेल्फ सेल्फ जब हम खुद खाएंगे तभी तो हमें पता चलेगा कि केक में सॉल्ट या नमक मिला हुआ है। सॉल्ट मिला है केक में, कैसे पता चलेगा? जब सेल्फ यानी कि सल्फेट और स्वाद, स्वाद आएगा, हम स्वाद लेंगे जब हम खुद सेल्फ स्वाद लेंगे इसका, ठीक है। तो सोडियम सल्फेट साल्ट केक का रासायनिक नाम है। इसके बाद देखिए सिंदूर, तो सिंदूर में मरक्यूरिक सल्फाइड, मान लीजिए किसी का पति सल्फास खा के और मर गया है, तो उसे सभी पूछते हैं कि भाई क्यों मर गया, क्यों मर गया, आपने सिंदूर क्यों नहीं लगाया है। तो क्या होता है कि जब किसी का पति सल्फास खा के मर जाता है, देखिए मर गया, तो लोग उससे पूछते भी हैं कि क्यों मर गया, और इसी वजह से उसने सिंदूर नहीं लगाया है, ठीक है। तो ऐसे कोरिलेट कर लेना है, ये आसानी से आपको याद आ जाएगा। यहाँ पे दोस्तों ट्रिक मतलब होता है हिंट, एग्जाम में आपको हिंट ही काम आता है, अगर आप रटेंगे तो वो आपको सब कुछ भूल जाएगा।
फिर देखिए सुहागा, तो आप इसको बहुत आसानी से याद रख सकते हैं। गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड जब तक लोग रहते हैं तब तक बहुत प्यार रहता है, लेकिन जैसे ही सुहाग बन गए यानी कि पति बन गए तो बस उससे पत्नियां क्या हुई, बोर होने लगती हैं। तो ऐसे याद आ जाएगा कि सुहाग से सब लोग क्या होते हैं, बोर हो जाते हैं। फिर देखिए हरा कसीस, हरा कसीस ऐसा लग रहा है कि हारा हुआ सीस, ठीक है, हारा हुआ सीस क्या होता है, हमेशा झुका रहता है, और ऐसे सीस को किसकी जरूरत पड़ती है कि अरे यार उसमें हाथ फेरो, है ना, सपोर्ट करो उसका, नहीं तो वो क्या होगा, दुखी हो जाएगा या उभर नहीं पाएगा, समझ लीजिए। तो हारा हुआ सीस है किसी का, उसमें क्या करो, फेरो, हाथ फेरो। कौन फेरेगा, सेल्फ, खुद ही फेर लो भाई। अगर कोई नहीं फेर रहा है ना तो अपने सिर में खुद ही हाथ फेर लो कि चलो इस बार हार गए अगली बार जीत जाएंगे। तो हारा हुआ सीस है, मान लेते हैं हमारा ही है, किसी में हार गए हैं तो हम क्या करेंगे, सेल्फ फेर, सेल्फ फेर, फेरस सल्फेट, अपने सिर में हम खुद हाथ फेर लेंगे, ठीक है। इसके बाद है हाइपो, तो यदि आप किसी को बताएं कि यार वो बड़ा हाइपो था, हाइपर था, हाइपर था, तो क्या बोलेंगे आप, हाइपो था वो, था वो, था वो, तो ऐसे याद आ जाएगा थायोसल्फेट, था वो, हाइपो था वो, है ना, मर गया अभी लेकिन हाइपो था वो, हाइपर था वो, तो ऐसे आपको याद आ जाएगा कि सोडियम थायोसल्फेट हाइपो। इसके बाद है एल्ब्यूमिन, जो कि एक प्रोटीन का नाम है, आपने पढ़ा होगा जीव विज्ञान में, प्रोटीन का नाम है एल्ब्यूमिन। ये कहाँ पाया जाता है, अंडे के सफेद भाग में, दूध में और ब्लड के प्लाज्मा में। अभी हाल ही में परीक्षा में प्रश्न भी पूछा गया था कि ब्लड प्लाज्मा में निम्नलिखित में से कौन सा प्रोटीन पाया जाता है, तो वो है एल्ब्यूमिन। इसे आप याद कर लीजिएगा, एकदम रट लीजिएगा, इसमें कोई ट्रिक लगाने की जरूरत ही मत आने दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे मेरा वीडियो समाप्त होता है। मैं अब आपका टेस्ट ले लेता हूँ, आपसे मैं प्रश्न पूछूंगा और देखता हूँ आप उसमें से कितने प्रश्नों का सही उत्तर दे पाते हैं। ईमानदारी से आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा, कोई चीटिंग मत कीजिएगा। तो चलिए एक एक करके शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है दोस्तों, चिली साल्ट पीटर का रासायनिक नाम क्या है? Potassium sulphate, sodium chloride, sodium nitrate या फिर जिंक ऑक्साइड। दूसरा प्रश्न है, पोटेशियम एल्यूमिनियम सल्फेट किसका रासायनिक नाम है? बालू, शोरा, सिंदूर या फिर फिटकरी। तीसरा प्रश्न है, संगमरमर का रासायनिक नाम क्या है? Magnesium sulphate, calcium carbonate, sodium oxide या फिर सोडियम क्लोराइड। और आज की वीडियो का चौथा एवं अंतिम प्रश्न है, कैल्शियम सल्फेट किसका रासायनिक नाम है? जिप्सम, कास्टिक सोडा, सुहागा या फिर साल्ट केक। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है आपको ट्रिक अच्छी लगी होगी। यदि मैं सही हूं तो इस वीडियो को लाइक करके इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और मेरा सपोर्ट करते रहिए, मेरे बाकी के वीडियोस देखते रहिए। तब तक मैं आपके लिए नई ट्रिक बनाता हूं। Thanks for watching and all the best.